राधा संग गोपियाँ चली कृष्ण के द्वार, सांवले रंग के कान्हा की बिखरे छटा अपार। पूर्णिमा के उज्जवल प्रकाश में मिली वो कृष्ण से, रास लीला होगी आज और नाचेगा संसार। शरद पूर्णिमा की आपको और आपके परिवार को बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बधाई। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ सुरेश श्रीमाली और आप देख रहे हैं शरद पूर्णिमा पर हर वो बात जो आपके लिए जानना जरूरी है। 9 अक्टूबर को है शरद पूर्णिमा। इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय साथियों, मैं आज जोधपुर में हूं, लेकिन 7 अक्टूबर को मुंबई, 8 अक्टूबर नागपुर और 9 अक्टूबर को पुणे में रहूँगा। 15 और 16 अक्टूबर को सूरत, बड़ौदा, अहमदाबाद और 17 अक्टूबर को दिल्ली रहूँगा। आप चाहें तो यहां पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। प्रिय साथियों, आज के कार्यक्रम में बहुत कुछ खास होगा। सबसे पहला पॉइंट होगा, इस वर्ष सुखद योग है शरद पूर्णिमा पर, करें ये विशेष उपाय। कंसंट्रेशन और कॉन्फिडेंस को जगाने के लिए एक विशेष मंत्र। जब क्रोध और अज्ञात भय सताए तो क्या करें? कौन सी राशि पर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा रहेगी? दीपावली से भी बड़ा पर्व महालक्ष्मी को प्रसन्न करने का है शरद पूर्णिमा। इसलिए इस कार्यक्रम को लिखिए, देखिए, समझिए और आगे भी लोगों को समझाइए। प्रिय साथियों, एक रात ऐसी कि हर सुहागिन को अपने अपने हिस्से का चाँद चाहिए, तो एक रात ऐसी कि चाँद 16 कलाओं से युक्त होकर आकाश में चमक उठे, पृथ्वी पर अपनी किरणों से दूधिया धवल रंग की चांदनी उड़ेल सके। एक और स्त्रियों का सर्वाधिक प्रिय करवा चौथ का व्रत, तो दूसरी ओर है जन जन को प्रिय शरद पूर्णिमा। एक और करवा चौथ के दिन सुहागिन का ऐसा मनमोहक सोलह श्रृंगार की जिसे देखकर चाँद भी बादलों के रेशमी पर्दे की ओट में शर्मा जाए, तो शरद पूर्णिमा की रात में वह भी अपने सोलह कलाओं से युक्त होकर असंख्य किरणों से सुधा बरसाते हुए शुभ धवल चांदनी पर इतरा जाए। सभी नौ ग्रहों में चंद्रमा की एकमात्र ऐसा ग्रह है जो अपने अर्ध चंद्राकार रूप में देवों के देव महेश्वर श्री शिव के सिर के जटा मुकुट पर शोभित है। प्रिय साथियों, अश्विन शुक्ल पक्ष शरद पूर्णिमा अपने मित्र ग्रह सूर्य के वार रविवार 9 अक्टूबर को 16 कलाओं से युक्त चंद्रमा दर्शन, शुभ निर्मल सुखी उत्तरा भाद्रपद और रेवती नक्षत्र के साथ ही ध्रुव योग, बुध आदित्य योग, लक्ष्मी नारायण योग, गजकेसरी योग, सर्वार्थ सिद्धि योग जैसे सुखद योग बन रहे हैं, तो आप भी सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं, इस दिन साधना कर सकते हैं। इस बार शरद पूर्णिमा पर खास बात यह है कि 90 साल बाद शरद पूर्णिमा पर दिखने वाला चाँद सबसे बड़ा और चमकीला रहेगा। वहीं वृषभ, मिथुन, कर्क, कन्या, तुला, वृश्चिक, मकर, कुंभ और मीन राशि वाले लोगों के लिए शरद पूर्णिमा बहुत ही खास है।
कार्य क्षेत्र में इनकी लोकप्रियता बढ़ेगी, पारिवारिक माहौल खुशनुमा रहेगा, सभी काम की बाधाएँ लगभग दूर होने लगेगी और घर में शुभ और मांगलिक कार्य शुरू होंगे। माँ लक्ष्मी की कृपा से इन्हें किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं रहेगी। वहीं मेष, सिंह और धनु राशि वाले लोगों के लिए सामान्य, लेकिन आप विशेष साधनाएँ करके इसे असामान्य बना सकते हैं। नवग्रहों में चंद्रमा का स्थान द्वितीय है। ये एक सौम्य ग्रह के रूप में पहचाने जाते हैं। इनकी महादशा भी अक्सर सौम्य ही रहती है। जैसे सूर्य देव को पिता के रूप में समझा जाता है, वैसे चंद्रमा देवता को या चंद्र देवता को मां के रूप में समझा जाता है। अर्थात जन्म पत्रिका में चौथा भाव मां का होता है तथा उसी घर का प्रतिनिधित्व चंद्रमा चंद्रमा देवता करते हैं। वे मन सो जाता है, मन और मस्तिष्क के स्वामी हैं। याद दिला दूं प्रिय साथियों कि इसी पूर्णिमा के दिन श्री कृष्ण को कार्तिक स्नान करते समय कृष्ण को पति के रूप में प्राप्त करने की कामना से देवी पूजन करने वाली कुमारियों को चीर हरण, मेरे प्रिय साथियों, चीर हरण के अवसर पर दिए वरदान की याद आई थी तथा उन्होंने मुरली वादन कर यमुना के तट पर गोपियों के संग रास रचाया था, इसीलिए इसे रास पूर्णिमा भी कहा जाता है तथा रात्रि को चंद्रमा की किरणों से सुधा बरसती है। इस दिन चंद्र उदय के समय चांदी के बर्तन में मधु मिश्रित यानी शहद मिश्रित पकवान को यदि चंद्र देवता को अर्पित किया जाए तो इससे चंद्र देवता को तृप्ति तो होती है, साथ ही साथ आदित्य, विश्वे देव, मरुदगण, वायुदेव तथा अश्विनी कुमार भी प्रसन्न होकर तृप्त हो जाते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शरद पूर्णिमा के दिन ही मां लक्ष्मी की उत्पत्ति समुद्र मंथन से हुई थी। इस दिन धन की देवी मां लक्ष्मी पृथ्वी पर विचरण करने आती है। मान्यता है कि इस दिन मां लक्ष्मी की पूजा करने से धन देवी की विशेष कृपा होती है। शरद पूर्णिमा की रात को चंद्रमा की चांदनी में अमृत वर्षा होती है, इसीलिए शरद पूर्णिमा के दिन खुले आसमान में खीर रखने, उसे ढककर रख दीजिए और अगले दिन उसे सेवन करने से अमृत मिलता है। चंद्रमा की रोशनी में ध्यान और साधना अगर रात को की जाए तो उस व्यक्ति में प्रचुर मात्रा में ज्ञान और ऊर्जा आ जाती है। वैज्ञानिक तर्क के अनुसार दूध में भरपूर मात्रा में लैक्टिक एसिड होता है। इस वजह से चाँद की चमकदार रोशनी दूध में पहले से मौजूद बैक्टीरिया को बढ़ाने में सहायक होती है। खीर में पड़े चावल इस काम को आसान करते हैं। चावलों में पाए जाने वाले स्टार्च इसमें मदद करते हैं। चांदी के बर्तन में रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है। आइए बात करते हैं उन विशेष उपायों की जो शरद पूर्णिमा पर करने पर आप भी वो सब सिद्धियाँ प्राप्त कर सकते हैं, वो सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। पहला उपाय, इस दिन आराध्य देव को सुंदर वस्त्र आभूषण से सुशोभित करके आवाहन, आसन, आचमन, वस्त्र, गंध, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, प्रसाद, तांबुल, सुपारी, दक्षिणा आदि से उनका पूजन करना चाहिए। दूसरा, रात्रि के समय गाय के दूध से बनी खीर में घी तथा चीनी मिलाकर अर्धरात्रि के समय भगवान को भोग लगाना चाहिए। पूर्ण चंद्रमा के आकाश के मध्य स्थित होने पर इनका पूजन करें तथा खीर का प्रसाद अर्पित करें। रात को खीर से भरा बर्तन खुली चांदनी में रखकर दूसरे दिन प्रसाद की तरह परिवार के सभी सदस्य ग्रहण करें। तीसरा, इस दिन शिव पार्वती तथा कार्तिकेय की भी पूजा की जाती है। यही पूर्णिमा कार्तिक स्नान के साथ राधा दामोदर पूजन नियम व्रत धारण करने का भी दिन है। चौथा, रात के समय छत पर योग मुद्रा में बैठकर और ज्ञान मुद्रा भी बना लीजिए। ओम चंद्रबसे नमः का जाप करना चाहिए। इस मंत्र की यदि उस रात को 108 माला जाप की जाए, क्रोध, अज्ञात भय समाप्त होता है, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता समाप्त होती है, ज्ञान, विवेक, बुद्धि, धीरज, धैर्य आपको प्राप्त होता है। पांचवा, कंसंट्रेशन और कॉन्फिडेंस के लिए आप चंद्रमा की रोशनी में आसन लगाकर बैठ जाएँ। इसके बाद चंद्रमा को प्रणाम कर 11 मिनट तक ओम भूर्भुवः स्वः अमृतांगाय विद्महे कला रूपाय धीमहि तन्नो सोमो प्रचोदयात इस मंत्र का जाप करें, फिर चंद्रमा को कच्चे दूध का अर्घ्य देकर प्रणाम करें। छठा, चंद्रमा की प्रतिकूलता से, यानी कुंडली में चंद्रमा खराब है तो आप टेंशन, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन रहेंगे। मानसिक कष्ट तथा सांस की तकलीफ हो सकती है, चमड़ी का रोग हो सकता है, स्किन की प्रॉब्लम हो सकती है। इनकी शांति के लिए सोमवार का उपवास, शिव उपासना, शिव स्तुति तथा मोती धारण करना चाहिए। चावल, सफेद वस्त्र, कपूर, चांदी, शंख, सफेद चंदन, श्वेत पुष्प, मोती, दही, बेल, चीनी तथा वंश पात्र ब्राह्मण को दान करना चाहिए। सातवां, माताएँ अपनी संतान के मंगल कामना से देवी देवताओं का पूजन करती है। इस दिन चंद्रमा पृथ्वी के अत्यंत समीप आ जाते हैं। कार्तिक का व्रत भी शरद पूर्णिमा से ही प्रारंभ होता है। कार्तिक मास का विवाह होने के बाद पूर्णिमा के व्रत का नियम शरद पूर्णिमा से लेना चाहिए। मेरे प्रिय साथियों, आपको और आपके परिवार को शरद पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। यह अवसर है सिद्धियाँ प्राप्त करने का, ज्ञान विवेक प्राप्त करने का, कॉन्फिडेंस प्राप्त करने का। अपने बच्चों से भी ये प्रयोग करवाएँ, आपको पूर्णता मिलेगी। आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
इस दीपावली इन सात कल्पों के साथ होगा लक्ष्मी का स्थायी वास। श्वेतार्क गणपति यह सर्व समृद्धि का शाश्वत उपाय है। इनकी पूजा से सुख, सौभाग्य और समृद्धि बढ़ती है। कनकधारा यंत्र से करे लक्ष्मी का स्थायी वास। धन प्राप्ति और धन संचय के लिए पुराणों में वर्णित कनकधारा यंत्र चमत्कारिक रूप से लाभ प्रदान करता है।
ऐश्वर्य और समृद्धि का प्रतीक दक्षिणाव्रती शंख। दक्षिणाव्रती शंख को लक्ष्मी जी का भ्राता भी बताया गया है और लक्ष्मी जी का सबसे प्रिय रूप भी माना जाता है। दरिद्रता का नाशक कुर्माकार महालक्ष्मी यंत्र, दिव्य व्यापार वृद्धि, ऋण मोचन, संतान लाभ तथा भौतिक उन्नति के लिए कुर्माकार महालक्ष्मी यंत्र सर्वश्रेष्ठ है। माँ लक्ष्मी का स्थायित्व एकाक्षी नारियल से विशेष तांत्रिक मंत्रों द्वारा सिद्ध किए हुए अभिमंत्रित एकाक्षी नारियल की पूजा कीजिए एवं समाप्त करें अपनी सभी तंत्र बाधाओं को। लक्ष्मी चरण पादुका सुख समृद्धि के लिए माँ लक्ष्मी के स्थायित्व के लिए आज ही अपने घर में स्थापित करें, क्योंकि जहां जहां लक्ष्मी के चरण होंगे वहां सुख समृद्धि अवश्य होगी। लक्ष्मी प्रिय कुबेर कलश व श्रीफल माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने और उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए कुबेर कलश एवं श्रीफल ही एक विशेष लक्ष्मी प्रदायक कल्प है। For more detail please contact zero two nine one two seven double nine triple zero two four three two six two five nine eight two nine zero two double six two five.